तेहरा फरवरी 1889 में भारत के शहर हैदराबाद में जन्मी सरुजनी नाइडू जो की भारत की कोकिला कहलाती हैं एक महान कवित्री स्वतंतरता सेनानी और एक परसित्व वक्ता थी जिन्हें देश की पर्थम महीला राज्यपाल और भारतिय रास्ट्रिय कॉंग्रेस की पहली महीला अध्यक्ष बनने का भी श्रे जाता है जिनके विचारों ने गांधी जी को भी बहुत प्रभावित किया गोल्डन थ्रेशोल्ड, बर्ड ओफ टाइम और ब्रोकन विन जैसे काव्य संग्रह से उन्हें बहुत शोहरत हासिल हुई वर्ष 1964 में उनकी जैन्ती के आउसर पर उनके सम्मान में भारत सरकार ने एक डाग टिकट भी जारी किया वर्ष 1919 में नाइडू जी की स्पीचिज एंड राइटिंग ओफ सरुजनी नाइडू नामक पुस्तक प्रकाशित हुई इस पुस्तक में नाइडू इसलाम और कुरान के सम्मंद में कहती हैं नियाएबोध इसलाम का सबसे ज़्यादा आश्चरिये में डाल देने वाला आदर्श है क्योंकि मैंने जब कुरान पढ़ा तो पाया कि इसलाम ने जीवन के सत्य सिधान्त दिये हैं जो कालपनिनिक नहीं बलकि वैवहारिक हैं और पूरे जीवन के लिए दैनिक कार्यकरम निश्चित करते हैं ये सिधान्त पूरी दुनिया वालों के लिए है ना कि किसी विशेश छेत्र और देश के लिए है